नमस्कार स्वागत आप सभी का आपके साथ मैं हूँ पुनीत मिश्रा एक कहावत आपने सुनी होगी कि सियासत का उट कब किस करवट बैठ जाए किसी को पता ही नहीं हो था और इन दिनों मध्यप्रदेश से लेकर दिल्ली तक सियासी गल्यारों में बस एक ही सवाल इसे लेकर बना हुआ है कि क्या करेंगे कमलनाथ दुआ यूही नहीं उटता कहीं न कहीं आग भी लगी होगी प्रती कारिकर्ताओं को विश्वास खतम हो गया इसलिए भारती जनता पार्टी में लोग आ रहे है और मोधी जी के प्रती नों का विश्वास है यदि कहीं धुआ निकल रहा है तो समझ लिजी कुछ तो आग होगी है कमलाथ और नकलाथ की बीजीपी में आने की संभावना हो रही है कैसे देखते हैं सर इसे मैंने पार्टी अदर्स ने कहा है सबका स्वागत है बीजीपी का दिल बहुत बड़ा है और जो भी आएंगे अपनी उन भूल चुक को छमा करनवाने के लिए तो बीजीपी हाथ खोल कर बाहें खोल कर सबका स्वागत करती है तो आखिर क्या है इस बयान के माईने सियासत के मंझे हुए खिलाडी कहलाने वाले कमलात कॉंगिनुस के चार पीडियों के साथ ही रही है इंदिना कांधी के तीसरे बेटे के रूप में पहचाने जाते हैं और इसी बात की दुहाई कॉंगिनुस के कई बड़े नेता मीडिया में देते नजर भी आए मुझे नहीं लगता कि वे बाटी छोड़ें दबाव E.D. का, I.T. का, C.B.I. का, जो सब पर है वो उन पर भी है लेकिन कमलात जी का चरित दबाव में आने वाला नहीं रहा नहीं, मैं यहां सिर्फ काशी विश्वनात की बात करता हूँ, कमलात की नहीं लेकिन बीदे एक महिने से जो बाते सियासी फिजा में तैर रही थी उसने सियासी खेमे में खूब हल चल मचाई लेकिन अब पल पल चीज़ें बदल रही है नए नए अपडेट आ रही है कहीं जंडा उतर रहा है और कहीं नया जंडा लग रहा है ट्विटर पर डीपी बदली जा रही है, स्टेटस बदला जा रहा है और इस सब के केंदर में हैं कमलनात जिनके फुत्र समयत बीजेपी में जाने के खबर ऐसी उड़ी की संसरी मच गई अब खबर में कितना दम है, सच क्या है, आगे क्या होगा ऐसे कई सारे सवालों का जवाब सियासी पंडित भी नहीं खोच पा रहे है उधर ना इनकार ना इकरार वाली सियासत पर कमलनात के कदम अब तक बढ़े हैं लेकिन इस सब के बीच मध्धी प्रदेश के पूर्व मंत्री और कॉंग्रिस के वरिष्ठ नेता सजन सिंग वर्मा के कमलनात से मुलाकात के पहले और मुलाकात के बाद वाले बयान ने होती हुई हाँ को ना का जामा पहना दिया है अबी मेरा इस तरह किसी कोई विचार ही नहीं है ना मेने किसी से चर्चा की मेने का मीडिया वाले बोल रहा है कि आपने इंकार भी नहीं किया उनका कि मीडिया वालों की बनाया हूँ प्रशन है और वो ही जवाब दे किमिडया वाले और का चिर्चा की वह जा रहा हूं कानी जा रहा हूं तो मलाजी कि भीख्शन चुनाओ के टाइम सिक नीजा रही तब तो फिल्हाल नाइंकार नाकिरार और बस है फैसले का इंतिजार वाली बातों के बीच जानकारों की समझ की सुई ये भी इशारा कहीं न कहीं कर रही है कि कहीं ये पावर यानिकी शक्ती के प्रदर्शन का खेल तो नहीं है कमलात तो सियासत के मज़े हुए खिलारी भी है या फिर सच मुच आग लग ही चुकी है आएए आज डिबेट की करते हैं शुरुआत और हमारे साथ खास मैमान जुड़ चुके हैं उनका स्वागत कर लेते हैं उनका परिशाय आपको करा देते हैं सर्मन अगेले साब आप वरिश्ट पत्रकार हैं सर बहुत स्वागत आपका अभीनाव बरॉल्या जी कॉंग्रस प्रवक्ता हमारे साथ जुड़े हुए हैं अभीनाव जी आपका भी बहुत स्वागत है कि क्या हो रहा है यह सब क्या चल रहा है क्यों जा रहे हैं सज्जन सिंग वर्मा जब सब कुछ ठीक ठाक है दुहाई ग्यों दी जा रही है अभीनाव जी लिखे आपको आज इस पुश्ठ हो गया होगा जब संजन सिंग वर्मा जी हमारे वरिश नीता जी का बयान आया तो मेरा इतना कहना है कि भारत देश जो है लुकतांत्रिक देश होती है उसको हम 24 सिस्थम कहते हैं ह५ं और उसको बरकरार रखना भी पत्रकार लोगों का काम होता है लेकिन जिस तरीके से मैं परसो भी इस बात को बोल रहा था कि ठीक है किसी ने बायो बदला या जो भी किया है उसको हम वहाँ पे विराम देके आगे बढ़े लेकिन संसनी फैलाने का काम जिस तरीके से सारी मीडि को लेके गर्महाट है आप देखेंगे नौकरियां मद्रप्रदेश में एक लाग से जाधा अतीती शिक्षाकों को तंखा नहीं मिली है इतने बड़े बड़े मुद्दे उसके साथ कई ऐसे मुद्दे हैं जिसके लेके बड़ी परिशानिया है तो हम कमलाजी को लेकर अगर क नहीं कुछ नहीं बोला उन्होंने ये बात भी बोली कि हम कहीं नहीं जा रहे हैं सारी बात सामने हैं तेरही में जा रहे हैं आपको चलना है तो चले तो आप लेकिन फिर भी मीडिया नहीं मान रही थी और लगातार इस बात को आगे बढ़ाती जा रही थी तो मेरे को लग मैं तो बहुत साधार सी बात कहना चाहूंगा कि पत्रकार तो जो दिखता है उसको दिखाता है जो मतलब एक हम क्या सकते हैं फिल्में हैं पत्रकारता है यह सब हमारी समीक्षा के स्थान हैं तो जो समाज में घटेत होता है उसको ऐसा रख देते हैं आपको आपका पक्ष निर्दोश होते हैं और सारा दोश मीडिया का है तो आपके तर्शक भी मुस्कुरा देंगे इने ता इतने निर्दोश भी नहीं होते हैं कि चुप्चाप अपनी डीपियां बदल दें उनके मुवमेंट दिखाई दें फिर यही सज्जन वर्मा जी दो दिन पहले कहते हैं कि कमलाज जाएंगे और वहीं जाएंगे उनने तो नहीं कहा था कि यह मीडिया ने नहीं कहा है उन्होंने अपने हाँ से लिखा है ट्विटर पर उन्होंने लिखा है मीडिया ने नहीं कहा है पिर दीपक सक्सेना जी भी है वो भी कॉंग्रेस्मेन है तो मुझे लगता है नि मिल रहा है जिसके कारण यह सब बाते ने करा रही है अगें मैंने भी माना और लेकिन आप लोग भी तो कोई कोर कसर छोड़ नहीं रहें कल से फिर से मेगा भियान मध्य प्रदेश में क्या आलत कर दे रहें कर दे रहें कर दे रहें आप कॉंग्रेस की हमारा तो 29 का लक्ष है तो हम तो भई उसकी तरफ आगे बढ़ें के हमारा हाउस और में हैं हमारे कारयले कुल गए हैं अब हम लोग की सूचिया आने लग जाएंगी तो हम तो भई 370 के अपने टार्गेट को लेकर बढ़ रहें ना अगे उसमें कोई हमारा दोश है क्या वहां पर सब ध्वस्त है आइडियोलाजी द्वस्त है सब ध्वस्त है है ना उसका रीजन यह है कि वो सोच नहीं नहीं चाहते हैं वो इसके मतलब पलायन सोचते हैं वो मुनीट जी में दोश ढूड़ते हैं मीडिया में पूरे देश में मीडिया सब सब गलत है क्या ऐसा तुतना होता है वहां आप कमलाजी कॉंग्रेस में ही है कहीं नहीं गया है इसमें कोई दो मत नहीं है बरुलिया जाब और मुझे ऐसा लगता है कि उसको सीरियसली और गंबेरता से सोच कर उस पर विचार करके चलना चाहिए अब जैराम रमेशी ने कैसा लूस कमेंट कर दिया कि मेरे को तो काशी वि जवाब देते हैं मेहनत करते हैं और फिर उसके बाद कोई भी आपका साथी यादी कोई भी लूस ऐसा बोल जाए तो खराब लगता है तो मुझे लगता है ये समय कॉंग्रेस को जो है आत्मी चिंतन का समय है और वाचपई साब अब हमारे जो बाकी मेमान हैं उनसे भी ले शक हमारे साथ जुड़े वे रहा है कैसे देख रहा है यह पूरा जो घटना कर ऑव चल रहा है 厭ाव का इस देखर रहा है ॉर क्या केवल ये मीडिया के बारे में जो कॉंग्रेस कह रही कि तो मीडिया की उगाई फसल है या मीडिया की उपज है ऐसा कुछ नजर आ र पर इसका दोस्त बढ़ देना ये विरुकुल गलत है. कमल नाजी के मन में जाहिव सी बात है, कुछ ये चल रही है, उनको कुछ तकलीव दुख हुआ होगा, कुछ उनसे वो सब कॉर्णे चोड़ के जा रहे हैं, बीजेपी की तरफ जा रहे हैं, क्योंने मोदी जी की नितरत विश्वास नजर आ रहा है, उनको दिख रहा है, सपस्ट उसे, कि दो हजार चौबीज में मोदी जी सपस्ट पर पहुमत लेकर आने वाले हैं, और लंबे समय तक के लिए काम करेंगी, आधिवास के लिए काम करेंगी, इससे लोग का उजवास कनेक्ट हो रहा है, और इसी में जैसे बड़े-बड़े चीनले लिए चोड़ रहे हैं, बिना आपके दुआ नहीं निकलता, तो इस बात में कोई पतही ही हैं, या फिर केवल हवा में तेरती ह कोई बाते हैं, शर्मणनगिले साब, आप तो पत्रकार खोद हैं और पत्रकारों पर ही सवाल उठा Soul झाल प्तार रहे हैं कि पत्रकारों ने ऐसे एवए सद्र है उनकी आस्था पर चोट पहुंचाने का चबी खराब करने का तो मेरा यह कहना मेरा अनुभव यह कहता है कि कमनलाज जी मीडिया फ्रेंडली कभी नहीं रहे मीडिया के प्रति उनका सोच जो है न में चोट अशाव धारन दे रहा हूं कि इन दौर में किसी कारक्रम मे ले रहे थे कमनलाट जी कहां यहां से हट जाई हुए वों लोग नहीं हटे उनके अपने औरन भातर संबी मेडिया के अरे घ decentogen यह happy दें उनकी प्रेस कांफरेंस के दौराने से कई सारे बाक्या होते हुए देखे गए हैं एक तो यह दूसरा मेरा यह ब्यक्तिकात मानना यह है कि देखे कमलनाजी का मैं थोड़ असादी आप समय देंगे तो बताऊं कि वह एक बार किसी एक विसे में ऐसे उलज गए थे तो उन्हो 45 साल का जो इत्यास है वो बिना पद के नहीं रह सकते बिदायक यहां है अब इसमें बहुत ज्यादा कोई महत है नहीं कहने की बात अलग जाती कि मेरें को पद नहीं चाहिए लेकि अगर आगे बढ़ा हूं आप कह रहे हैं कि बिना पद के नहीं रह सकते और यही कुछ हाल तो जियोते रादित सिंधिया के साथ भी था कि जैसे ही वो हारे उसके बाद मन भी बदल गया और उसके बाद जो कुछ हुआ हम सब ने देखा है अब इना वरलिया साब क्या पहले सिंधिया जो चाप्टर था वो जिस तरीके से पूरा घटना करम हुआ अभी जो घटना कर रहा है ना कॉंग्रेस पार्टी को आ रहा है हमारे जीतू पटवारी जी का भी बयान इस पश्ट रूप से आपने सुन लिया होगा और सज्जन सिंग वर्मा जी को सुन लिया होगा तो मेर को लगता है कि हमें इसको विराम दे देना चाहिए आगे आगे आपको अगर लगता है इस मुझे को बढ़ाना है तो मुझे नहीं लगता इसमें कुछ है हमें इस समय जो है मुद्दे जो हैं मुद्दो पर बात करनी चाहिए भारत क्या कुछ कहना है वो सुनवा देते हैं प्यारती जनता पार्टी किस तरीके का मेडिया का दूर्पयोग करके किसी भी वेक् कि आस्था को पर सवाल खड़े करती है एक बार फिर जाहिर हुआ अभी कमनलाग जी से मेरी बात हुई उन्होंने का ही मेडिया में जिव भी जीज भी तरह की बाते आ रही है यह सब एक तरह का सडियंत्र है कांस्पेरेंसी है मैं कांग्रेसी था हुमोर रहूंगा और जो और गांथी परिवारसमीर के रिश्टे हैं हो को कुण की के थे कहने पर या किसी के बताने पर तूटते नहीं है वह हमेशा कांस्पी विचारधारा के साथ जी और कंग्रेस की विचारदारा के साथ अंतिन समय तक रहेंगे यह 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 ून्हें टेरिक کی वह स् क्यों थिजि मेडिया के बाते थी मीडिया के सवाल थे मीडिया की जवाब कमलात जी ने कोई जवाब नहीं दिया दिल्ली में मौझूद है दिल्ली में तो पूरी मीडिया भी मौझूद है सामने क्यों नहीं आ गहें सजन सिंग वर्मा कहते हैं जी तुपटवारी क्यों कहना पड़ता है कि क्या कॉंग्रिस में गए उन नेताओं की यह बार-बार यह बताना पड़ता अभिनाव जी कि तीसरे बेटे इंद्रा गांधी के कमलात कहलाते हैं यह बार-बार दुहाई की अधिति शिक्षा को की नहीं मिली है आप देखिए इस्तिति क्या है आज महंगाई बेरोजगारी जो चरम पर है लोग अंदुला इंडिया गट बंदन आप देख लीजिए किस तरीके से दबाया जा रहा एडी लोग देखिए का इस्तमाल किया जा रहा है धंकाया जा रहा है नोटिस भेज़े जा रहा है तो यह सारी बाते जो हो रही इनको दबाने के लिए आप भ्रहम फैलाने की बाते नहीं उने छी कोई बात जीतू पड़वारी जी ने बोली है कि मीडिया खुदी सवाल बना रहा है खुदी उसका जवाब दे रहा है लेकिन कमलाज जी ने भी तो आज बोला है कि मैं तेरवी में जा रहा हूं आप लोग को चलना हो तो चलें पत्रकारों को बोला उन्हें लेकिन आप पीछे चला जाओंगा 40 साल का साथ है अरे स्वाल सीधा है कि वह जहां जाएंगे उनके पीछे जाओंगा ये क्यों कहा सजन सिंग वर्मा ने क्यों लिखा लिख बोल दिया तो हम उसके बहस करने लगें उसको राश्ट्री मुद्धा बना लें चलिए ठीक है आपको लग रहा है कि कमलात एक मुद्धा हैं ही नहीं आपकी तरफ से यह कहा जा रहा है कि कमलात मुद्धा ही नहीं वह बच्पेसा तो फिर क्या है यह पिर समझाई य लिख बाते हैं तो आपके ही वेक्ति हैं आपके ही पूर मंत्री हैं पूरी इन्हों नहीं पूरी नहीं चलाई लिए चल्वाई तो मुझे लगता है देखो बरूलिय जी फिर मैं आप से निविदन करो आप इंडिफेंसेबल को डिफेंस करेंगे तो बहुत ख़ड़ा नह बात रखी हैं यह नहीं जा है को कमला जी खुदी नहीं बना कर रहे हैं उनके सामने तो सब जा रहे हैं ना पत्रकार तुरना उनसे बिना बात किये कोई बात रखी जा रहे हैं मेरी शुरुआती इससे हुई थी और हमें बहुत घंभीरता के साथ मुद्धों का चैन करना चाहिए कि वह क्यों नहीं किसानों के बारे में बोलते हैं कि मैं कमला जी का आप मान हुआ है और कैसा थोड़ी नहीं होता है अगर पूछ ले कि आप शिवरा सिंग चौहान जी को चाहता हो कि मेडिया गुम्रा कर रहा है आपके लोग ही अपने डिस्प्लेश कर रहे हैं आपके लोग इस पर कुछ नहीं बोलना चाहते हैं खासतोर से कमला जी स्वयं दो तीन बार वो मिले हैं वो कहते हैं तो कहते हैं मैं कहीं नहीं जा रहा हूं इतना बुले में क्या दिक्कत है उन्होंने पर यह कहा इंतजार करिये हम आपको समय आने पर बताएंगे जी आप किसी बात को अगर नहीं समझ पा रहे हैं अगर हम गंबिर नहीं है हमें गंबिर बता बोड़ेगा इसमें शामिल करना चाहता हूं इसमें राकेश बिल्सप बात यह हैं कि बीजेपी और कॉंग्रेस के जो प्रवक्ता हैं दोनों के बीच में जो बहस या अपनी ब आपकी बगारी यह बता दे रहा हूं आपको में आपकी पार्टी दोसो पीस से आगे निया जाएगी आपकी पार्टी दोसो पीस से आगे नहीं जाएगी नरेंदर मोदी जी की जो पार्टी है, सरकार है, बाचपा जो है, राकिश गोयल जी आपकी पार्टी, दो सो पीच से आगे नहीं जाएगी आपकी पार्टी राकिश गोयल जी, आप लोग बहुत बुरी तरह हारने वाले हो। बताने के लिए इंगित कर रहा है, ये भी मैं आपसे समझना चाहूंगा कि कल से फिर से मेगा जॉइनिग अभियान चुरू हो रहा है, शायद उसकी लिस्ट नहीं बता पाएंगे, हमारे कॉंग्रेस के साथ ही अभिनव जी कि कल क्या होने वाला है, उनको आज शायद बैठे हैं, लेकिन उनको नहीं मालूम हो कि कल क्या होने वाला, किसकी निजबत बदल जाएगी, काउम भरोलिया साहब आजाए, हमको फिर लगना चोड़ना पड़ेगा, हमसा, सर्वन जी, जहां तक मेरी जो समझ कहती है, कि जो दो-तीन दिन से घटना करम चला है, मीडिया के सद्धेश को राहुल गांदी जी को एक संदेश देने की कोशिस की गई है, मीडिया के माध्यम से, और वो संदेश इसलिए क्योंकि कमल ना जी पर आलोक सर्माजी के माध्यम से ब्यान लगा, एक उनके उपर आरोप लगाया गया था, विदानसभा चुनाओ के संदर में, तो बहुत सारी चीजें हैं, तो एक मीडिया के माध्य, देखिए कमल ना जी भी मीडिया का खेल खेलना हैं, और मीडिया अपना काम कर रहा है, और जो बाकी लोग मीडिया के मातलब मीडिया को उपियों करना चाहरा है, वो भी कर रहा है, इसमें टूल सिर्फ मीडिया बनत बात करते हैं और बार बार मीडिया के समख्छ नहीं आते वि较तास यह कि दोरान 2 मेने मीडिया से भी मिलस करो मेरे that अwen इंडिया गटबंदन की पाइटक के लिए भी कह दी थी कि मोझे डिस्टर्ब मत करो तो मेरा यह कहना यह है कि वो मीडिया की बीच में नहीं आएंगी लेकिन चुकि इतना बड़ा बिसे बन गया है तो कमल नाज जी को आपने जो टूटर हंडल है उनका उस पर लिख दे ना पर टूटर हंडल पर टूट कर दें कि मैं कहीं नहीं जा रहा हूं इसके अलावा उनके बेटे नकुलनात लिख दे यह वो अपना ब्यान जारी कर दें जो है कि अपनी एहमियत जो है कई बार वक्त पर बतानी पड़ती है कि हम क्या थे और क्या हैं यही तो नहीं हो रहा है क्योंकि अभी अभी सर्बंसर ने कहा कि बहुत ज़्यादा मीडिया फ्रेंडली तो नहीं हैं लेकिन पुराने धुरंदर खिलाडी भी है उनको मालूम है कि कहां कैसे करना है सब कुछ देखे यह सब भाजपा में चलता होगा टाइगर जिन्दा है या सिंधिया जी शिवराज जी वहां पे जो चलता है वह वह ज़ते जा रहें ने ने अब इसने लोग चोड़ कर चलेगा लिस्ट बता पाएंगे क्या कितने लोग चोड़के चलेगा के तब देखिए मैं इस पर नहीं जाता हो कॉंग्रेस बहुत बड़ा समद्धे एक बालटी दो बालटी दस बाल टी कितना भी सकभी भी लोग हो जाएगी कैसा कही पर नहीं है लगाना कॉंग्रेस होती है हमीशे ागे बढ़ती है क्योंकि कॉंग्ईरेस को कॉंग्रेस को जनता मंने आगे एब हमावा हमbre 아 that सफाइब जाता है एक यह सब। कि आपने का कि यह मेडिया की हुप जा लेकिन लगातार गिरते जा रहे ना साथ साथ उसका क्या तो डर जो जो ताना शाह सरकार है इस देश में जो चल रही है वो तो डर दिखा रही है अब जो डर रहा है वो उसके विकेट गिर रहा है वो जो डर रहा है लालू यादव चुनी हुई सरकार को आप उल्ड़ा जीदा बोल सब्सक्राइब और बिल्कुल इमानदारी से बरुलिया साथ एक सवाल का जवाब मुझे देदीजिए फिर भी मुझे कमांड दिया जा रहा है लेकिन मुझे यह बताइए कि कल से बीजेपी का मेगा जॉइनिंग अभियान जो शूरू हो रहा है मद्यप्रोटी के पाससे क्ता लिस्ट पासकता है कि अन्य घाली हो रहे कुझे पहले जानकारी नहीं है आपको भी कोई जाना करी नहीं है कर लेते हैं 24 गंटे का इंतजार बदल गया बहुत शुक्रिया आप सभी मेमानों का वारसार चर्चा में शामिल होने के लिए तो इसी के साथ आज की इस डिवेट में फिलहाल के लिए बस इतना ही तीजी अजासत